हम्रा सम्पूर्ण दर्शक हरुमा हमी यो जानकारी गरावद सवकी इतिहांस भुगोल बायुग्राफी लगायात का बिसे हरुमा जानकारी दिनकालागी हम्रो नया All History YouTube चानल लाई सब्सक्राइब गरना न भूलनों भला All History YouTube चानल को लिंक तोला डिस्क्रिप्चन मा रहे को साँ ये संसार मा गुम्नकालागी धेरे स्थान हरुछन र प्रत्यक बर्श करोडों मानी सरु गुम्नकालागी जाने गर्शन तर यती सुन्दर धर्तीमा केही येस्ता ठाउं हरु बनी छन जहां येदी तपाई एक पटक जानो भयो भने साइद त्याहां बाट जिवंदू फर्कनों भला किनकी तेस्ता ठाउं हरुमा धेरे जना गए तर कहीले फर्केर आये नन दर्सक ब्रिंद आजको येस्त्रेंखला मा हमी येस्तो कोठाको बारेमा कुरा गर्दैशों येदी कोही तेस कोठामा गयेमा साइदू फर्केरा आये पनी उसको तुरून्त म्रित्यू हने शा हामी कुरा गर्दैशों युक्रेण मा अवस्तिद एक पोठाको जो अंडर्ग्राउंड मा रहे कोशा आखिर किन येस भुमिगत स्थान दुनिया को सबई भंदा खतर नाक ठाउं भायोता यो कथा धेरे ने रोजक्षा यो बेस्मेंट अर्थात भुमिगत स्थान प्रिप्यात मा रहे कोशा येसलाई चेर्णोबल दुर घटना को नामले पनी जाने शा योई तिहांसको सबई भंदा ठूलो नुकलियर घटना थियो र येसमा धेरे जनाले आफनो चिहान गुमाये का थियो तरह कियही वेक्ति प्रूलर इंजिनियर ले एक सेफ्टी टेस्ट गरना सोचे उनी युहेर न चाहान थेकी येदी कुने कारण ले पावर गयो हने के तियो नुकलियर रियाक्टर को कुलिंग बक्स लाए इमर्जेंसी डिजेल जेनेरेटर चली रहे समचलाई राखना सकीन छा वा सकीन दैना कुलिंग पाम्स रियाक्टर ले टेमप्रेचर लाए मेंटेन राखना मदद करद सा यती बेला एकस्पेरिमेंट कंडक्ट गराउनो नै उनको धेरे ठुलो गलत निर नाय थियो किन भने उनी कुने खेलाउना का साथ एकस्पेरिमेंट गरी रहे का थियो अर्थात कसे संग पनी प्रपर क्यालकुलेटेड स्टाटिटिक्स थिये ना कुन चाहें प्रोसेस लाए पहिला गरने हो कुन लेभल लाए र कुनको पावर लाए बढ़ाउनू वया घटाउनू छा वर्कस ले सबई सेफ्टी सिस्टम बंद गरी दिये का थिये औनी उनिहरुले रियाक्टर रियाक्टर मा रहे का सबयी ग्राफाइड कंट्रोल राड्स लाए पनी निकारे दिये यू कंट्रोल राड्स रियाक्टर लाए स्टेवल अर्थात स्थिर राखनमा मदद गर्द थियो धेरे राड्स लाए निकाले पसी उनिहरुले रियाक्टर लाए 25 प्रतिसतमा चलाव कम होना थालियो रा त्यू कम-कम हुदाई एक प्रतिसात मा झालियो त्यहा को नुक्लियर इंजीनियर ली पावर ले बढ़ाऊना का लागी आदेस दिये तरह एकई पटक पावर बढ़ाऊना दा रियाक्टर अन्स्टेबल अर्थात अस्थिर भयो आनी त्यसको पावर आफ से आफ धेरे बढ़ना गयो रा सवय सेफ्टी सिस्टम बंदभाय को भनाले रियाक्टर नमर फोर को इमर्जेंसी सट डाउन सिस्टम फेल होना गयो त्यहा का एक इंजीनियर ली तेस टेस्ट लाई तुरूंत रोकन का लागी निर्देशन दिये तरह बरिष्ट इंजीनिय राखना रा टेमप्रेचर लाई संतुलन बनावना का लागी पानी चाहिन थियो त्यों कंट्रोल पॉम्प बाट आई रहे को थियो तरह अचानक पावर बढ़ना ले त्यों कंट्रोल पॉम्प पनी फेल होना गयो बिस्तारे बिस्तारे प्रेसर का का कारण रियाक्टर नम पानी को संपर्क ले बिल्लिंग मा धेरे ठुलो स्टीम अर्थात बाफ को प्रेसर बनना लागयो। यस्तो अत्यधिक प्रेसर ले त्यहाँ एक ठुलो बिसपोट होना गयो। जसको कारण हजारों टन लीड हावामा फैलियो। अब ता रेडियेसिन चुही देथियो। त्यस प्रेसर बिसपोट भायो। यो बिसपोट पहिलो बिसपोट भन्दा निकै ठुलो बिसपोट थियो। यस बिसपोट मा त्यहाँ उपस्थित रहेका द्वी ओर्कर्स को तुरुंतै मृत्यु भायो। रेडियेसन चारेती रा फैलिने सुरु गर्यो। अब इदोबै आफनो मार्गा मा आउने सबै बस्तु लाइ पगालना सुरु गर्यो। यो लाभा को बस्तु हरूलाई पगाल दए रियाक्टर प्लांट को रूम नंबर 210 बेसमेंट सम्मा पूग्यो। केही समय पछी न्युक्लियर फ्यूल ग्राफाइट कंट्रोल रोड्स बालुआ कां त्यों लाव चीशो भायपसी कुने ठूलो हात्ती को पाहिला जास्ते देखिये को छियो डिसेंबर उन्नाइस से चायासी मां उर्त जम्य को लाभा लाई एलेफेंट फोड को नाम दियो अनि यो नहीं त्यो कोठा हो जोन दुनिया को सबई भंदा खत्रनाख कोठा को रूप मां जानिन सा जास्मा आजबनी यो इलेफेंट फूट रहे को सा त्यस बेला यो एती खत्रनाख थियो कि इस बाट निकली रहे को रेडियेशन लाए रोकना का लागी सोबियत यूनियान ले त्यस बेला को सबई भंदा ठूलो सिविल इंजिनियर प्रोजेक्ट सुरू करयो त्यस प्रोजेक्ट मा लगभग 5 लाख भंदा बड़ी ब्यक्तिहरू जोडिये का थिये यस प्रोजेक्ट को नाम चर्नोबल नुकलियर पावर पलांट सार्कोफेगस राखियो कंक्रिट रा स्टिल बाट बने को यू बिसाल स्ट्रक्चर रियाक्टर प्लांट को चारहीती रभ बनाईये को थियो ताकि रेडियेशन लाई यसको भित्र राखना सकियोज सार्कोफेगस वित्र दूसे टन रेडियो एक्टिव कोरियम 30 टन भन्दा बड़ी रेडियेशन ले भरियेको दोलो रा सोरटन यूरेनियम प्लूटोनियम रहेका सन यदी कोही व्यक्ति केवल यस बिल्दिंग को छाता वित्र मात्र बारा मिनेट उभिधा पनी उँ रेडिय को वंदा बनी ठूलो स्ट्रोक्चर मां बंद गरियेको सा ताकि उन्हे प्रकार को रेडियेशन चुहीने संभावना न रहोस। बिस्फोट को कही समय पसी यहां अन्य बैज्यानिक अरूले खोज अनुसंधान करे ताकि ये स्वित्र अरू त्यस्तो कही पदार्थर न रह होस जो भविश्यमा अरू बिस्फोट को खतराब बनी रहोस। बैयानिक अरूले निरंतर 6 महिना को खोज अनुसंधान पची उन्हेर को सामू एक डरलाक दो तथ्य प्राप्त भायो। उन्हेरूलाई रूम नम्मर 27 को बेस्मेंट मा धेरेने ठूलो रेडियो अक्टिव म मास फेला परयो। एक रिमोट कंट्रोल को क्यामरा को मददली पहिलो चोटी इलेफेंट फूट को तस्विर लीयो यो केवल 2 मेटर ठूलो थियो तरह येसको डेनसिटी अधिक मात्रा मा थियो। केवल 2 मेटर चौडाई रहेको इलेफेंट फूट जसको तौल लगभग 100 से टन भंदा पनी धेरे थियो। त्यस बेला यो एती खतरनाक थियो कि येस भाट लगभग 10,000 रोन जेन पर आवर्स भाट रेडियेशन निकली रहेको थियो। येसको मतलव केवल 30 सेकेंड एसको सामू रहंदा तपाई को स्वास्थ्य धेरे ने बिग्री न सक्षा। आन धेरे शाकी येसले क्यामरा को फिल्म वा रिल लाई पनी असर पुरेये रहेको सा। लगभग 32 बर्स पसी इलेफेंट फूड को रेडियेशन इमिशन मा कमी आएको सा। पछिलो समय को एक स्टड़ी का अनुसार एती बर्स पसी पनी इलेफेंट फूड को टेंप्रेचर अ अहिले पनी तेतीने धेरे शाकी ये धेरे बिस्तारे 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 बेस्मेंट को जमिन लाई पनी पगाली रहेको सा। अनी एदी ये बेस्मेंट को जमिन लाई पगाल दै जमिन भीत्र पानी को कंट्राक्ट मा पुग्यो भने जहन येसको परिणा रामरो हने छा योकुने फेंटासी वा गोस्ट स्टोरी होई न योता एक सत्य कथा हो जसको प्रूफ साइन्स टेकनोलोजी संग आजा पनी सुरक्षित रहे को सा यस घटनालाई तपाई इंटरनेट मा चेर्नोबल डिजास्टर को नामले खोजन सकनो ने सा दर्सक ब्रिंद बैज्यानी खरूले ज्यान जोखिम मा राकेर गरिने यसता एकस्पेरिमेंट हरुको बारे मा तपाई के भननो होन्छा हामेलाई कमेंट मा अवस्य बताओनो होला साथे आजको श्रिंखला तपाईलाई रामरो लागे भने लाइक तथा सेयर गरी हमरो चानल लाई सब्स्क्राइब गरन न भोलनो हला रसात्म रहेको वेल आइकन पनी थिसनो होस ताकि हमरो नया वेडियो को जानकारी सबई भन्दा पहिला तपाईलाई प्राप्त होस झाल